Again good morning student, कैसे हैं आप सब? I wish कि आप सभी अच्छे होंगे। तो today's we are going to start a very fresh and new topic. ये हमारी जो एसिड बेस एंड सॉल्ट की जो चैप्टर की जो सीरीज चल रही है, जिससे पहले जो भी वीडियोस आ चुकी है, अगर आपने सभी ने वो वीडियो देख चुकी है तो बहुत अच्छी बात है। अगर अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, डायरेक्ट ये वीडियो देख रहे हैं, तो मेरा सजेशन यही होगा कि सबसे पहले आप प्रीवियस वीडियो देखें ताकि आपको टॉपिक बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर हो। Okay student, okay let's start a new topic. तो सबसे पहले जो हमने जो प्रीवियस टॉपिक किया था उसके बारे में आपको बता दूं। In previous class we studied that the basicity of acid, the acidity of base. तो ये चीज़ें हमने जो की थी। अब उसी के बिहाफ पे जो आगे एक मैं एक आपको एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, मैं उस क्वेश्चन के बेस पे ही मैं आगे वाला जो टॉपिक है वो करवाऊंगा। तो ये क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, it is very important question. जैसे देखिए स्टूडेंट, मैं एक इंपॉर्टेंट बात बोल देता हूँ कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उस क्वेश्चन को आपने बड़े ही केयरफुली तरीके से आपने सुनना है। तो यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन जो आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन क्या है, does acid contain, does acid contain OH minus ion? If yes, अगर आपका आंसर है यस है, if yes then why it called acid. अगर मैं आपको बात करूं कि, कि क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहा है कि क्या किसी एसिड के अंदर हाइड्रोक्सी आयन होते हैं, अगर होते हैं तो उसको फिर एसिड क्यों बोलते हैं। सेम यही एक ऐसा दूसरा क्वेश्चन आपका बनेगा। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है, does base contain H plus ion? If yes, if yes then why it called base. ठीक है, तो क्वेश्चन I think आपको क्लियर हो चुका है। मैंने आपसे क्वेश्चन ये पूछा कि क्या किसी एसिड के अंदर, अगर आपको ये पता है कि एसिड, एसिड किसे कहते हैं, एसिड उसे कहते हैं जो H plus ion release करता है। क्या रिलीज करता है? H plus ion release करता है। और बेस किसे कहते हैं? बेस उसे कहते हैं जो OH माइनस आयन रिलीज करता है। That's clear, ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर हो चुकी है। लेकिन अब मेरा एक क्वेश्चन है कि H plus ion release करता है एसिड, लेकिन क्या ये OH माइनस आयन रिलीज करता है? और बेस के केस में बात करूं तो क्या यहाँ पे ये H plus ion release करता है? ठीक है, अगर आपका आंसर यस है या नो है, जो भी है, अगर आपका आंसर येस है तो आपका आंसर क्या है? सही है। ओके, अगर आपका आंसर नो है तो आपका आंसर रॉन्ग है। ठीक है, in both case acid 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 की बात कर रहा हूँ पहले मैं, acid release H plus ion but it also release O H minus ion, base release O H minus ion but it also release H plus ion. आप कहेंगे सर क्या चीज़ बता रहे हो, ये तो सब आपने गड़बड़ कर दिया। पहले आपने ये बताया था कि acid H plus ion release करता है, base O H minus ion release करता है। आज आप ये बता रहे हो कि acid H plus ion release करता है, साथ में O H minus ion release भी करता है, base O H minus ion release करता है और ये एच प्लस आयन रिलीज करता है। ओवरऑल दोनों, दोनों ही चीज़ें रिलीज करते हैं। इसकी बात अगर मैं करूँ तो ये H plus आयन भी रिलीज़ कर रहा है, साथ में O H I minus ion भी रिलीज़ कर रहा है। बेस के बारे में अपने बात करें तो O H minus ion release भी कर रहा है और ये H plus आयन भी रिलीज़ कर रहा है। तो what is the difference, अगर दोनों में डिफरेंस क्या होगा, कैसे आप कह सकते हैं कि क्या चीज़ बेस और क्या चीज़ एसिड है। वह यहीं पे क्वेश्चन एक राइज होता है। अब इसी क्वेश्चन के ऊपर आज का हमारा टॉपिक है। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो आपसे बात करने वाला हूँ इस क्वेश्चन का आपको पहले मैं जवाब देता हूँ और उसके बाद मैं अपना टॉपिक स्टार्ट करता हूँ मैं। तो देखिए एसिड की बात करते हैं तो एसिड आपको ये पता है कि जब आप कोई भी जो कंपाउंड है वो अपना एसिडिक नेचर कब शो करता है, अपना एसिडिक नेचर वो तभी शो करता है जब आप उसको वाटर में डिसोल्व करते हैं। तो मैं यहाँ पे एसिड की बात करता हूँ। एसिड आपने क्या किया, वाटर में डिसोल्व किया और वाटर में डिसोल्व करके वो क्या देता है, यहाँ पे H plus ion produce करता है। ओके, तो ये हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल के थ्रू ये बात आपको क्लियर करता हूँ। एसिड फॉर एग्जांपल लिए यहाँ पे एच सी एल, तो यहाँ पे अपने एच सी एल और एच सी एल को अपने यहाँ पे रिएक्शन कराएँ वाटर के साथ में। किसके साथ में? वाटर के साथ में। ओके, अब वाटर के साथ में रिएक्ट करवाएं तो आपको ये पता है कि जो एच सी एल जो होता है, एच सी एल यहाँ पे वाटर के साथ में ब्रेक होगा। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, उस बात को ध्यान से सुनिएगा। एसिड किस में टूट रहे हैं? एसिड टूट रहे हैं यहाँ पे H plus में और सी एल माइनस में। जब वाटर के अंदर इसको अपने डिसोल्व करेंगे तो वाटर का क्या होता है, तो वाटर में क्या होता है, जो वाटर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लिटिल बिट अमाउंट के अंदर वाटर भी डिकम्पोज होता है। वाटर भी क्या होता है, डिकम्पोज होता है। वाटर किसमें डिकम्पोज होता है? वाटर अपने एक तो H plus sign में डिकम्पोज होता है और एक OH माइनस साइन के अंदर डिकम्पोज होता है। सारे वाटर मॉलिक्यूल टूट नहीं ब्रेक होते, वाटर के कुछ मॉलिक्यूल्स जो क्या होते हैं वो डिसएसोसिएट हो जाते हैं या आयोनाइज हो जाते हैं एसिड के साथ में रिएक्ट करके। अब आप ये देखिए कि जब एक एसिड ने वाटर के साथ में रिएक्शन किया तो एसिड की तरफ से क्या चीज़ आया, O H minus sign, sorry H plus sign, okay, और सी एल माइनस साइन आ गया। वाटर भी क्या रिलीज करते हैं, वाटर भी H plus ion and O H minus ion release करता है, ठीक है ना। अब आप ये देखिए कि एसिड वाटर को क्या माने, हमने एसिड के बारे में पढ़ा था कि एक ऐसा कंपाउंड जो H plus ion release करता है उसे एसिड कहते हैं, and which compound release hydroxy ion that is known as base. लेकिन वाटर तो दोनों रिलीज कर रहा है, water H plus ion release कर रहा है, water O H minus ion release कर रहा है। एक ऐसा कंपाउंड जो दोनों की तरह बिहेव करता है, acid as well as base, तो उसको अपने एक वर्ड यूज़ करते हैं एम्फोटेरिक। क्या वर्ड यूज़ करते हैं? एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक का मतलब क्या है? एक नया टर्म हमारे सामने आ चुका है एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक का मतलब होता है ड्यूल नेचर। कैसा नेचर? ड्यूल नेचर, कि ये ड्यूल नेचर शो कर रहा है, एसिड का नेचर शो भी कर रहा है और बेस का नेचर भी शो कर रहा है। क्लियर हो रही बात? मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूँ। एसिड को आपने वाटर में डिसोल्व किया तो acid HCl ionize in H plus ion and Cl minus ion, but water also disassociate in their ions. सारे वाटर्स की बात नहीं कर, some molecules of water molecule ionize in H plus ion and OH minus ion. Okay, it's mean water show dual nature, acid as well as base. Why? Because it release H plus ion as well as OH minus ion. Okay, H plus ion release करके ये एसिड की तरह बिहेव कर रहा है और OH माइनस आयन रिलीज करके ये बेस की तरह बिहेव कर रहे हैं। तो दोनों ही नेचर शो करने के कारण इसका नेचर अपने कैसे बोलते हैं? एम्फोटेरिक नेचर। कैसा नेचर? एम्फोटेरिक नेचर। अब अपने देखिए इस रिएक्शन को अपने परफॉर्म कर लेते हैं। अब देखिए आप ये देखिए H plus H C L है, एच सी एल क्या करेगा? H plus ion release करेगा। तो ये जो H plus जो आयन जो आएंगे, ये H plus ion इस एसिड यानी कि एच सी एल के भी होंगे और कुछ H plus ion का जो कंट्रीब्यूशन होगा वो ओ यानी कि वाटर की तरफ से भी होगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे किसको लिख दिया? ए क्यू, यानी कि हमने एक्वस सोल्यूशन, एक्वस हमने हाइड्रोनियम आयन या H plus ion हमने लिख दिया किसके, ये कंबाइंडली हमने लिखा है H plus इसके, H plus इसके। ऐसा नहीं कि इसके H plus ion का डिज़ाइन कुछ अलग होगा और इसके H plus ion का डिज़ाइन अलग होगा, दोनों ही एक जैसे होंगे, कोई चेंज नहीं है उसके अंदर। तो इसको हमने एक साथ लिख दिया। अब देखिए हमारे पास में और क्या चीज़ आ रही है। अब हमारे पास में आ रहा है सी एल माइनस आयन, ठीक है ना। सी एल माइनस आयन अब आ रहा है। अब हमारे पास में यहाँ पे ओ एच माइनस आयन भी तो है, ये भी तो है, ठीक है ना। अब देखिए फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास में जैसे कि ये हंड्रेड हमारे पास में क्या है, एच सी एल है, तो हंड्रेड एच सी एल तो आपको पता है कि हंड्रेड एच सी एल में से जो ये हंड्रेड परसेंट डिसएसोसिएट होगा। वाई? Because मैंने आपको बताया था H C L is strong acid, जो स्ट्रॉन्ग एसिड जो होता है वो कंप्लीटली आयोनाइज होता है, यानी कि जितने मॉलिक्यूल्स गिवन हैं सारे के सारे मॉलिक्यूल्स ब्रेक हो जाएंगे। तो यहाँ पे H plus आयन कितने होंगे? हंड्रेड। यहाँ पे सी एल माइनस आयन भी कितने होंगे? हंड्रेड। अब हंड्रेड के अंदर H plus ion के अंदर इसका बाद कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। मान लीजिए कि वाटर के मॉलिक्यूल तो बहुत सारे प्रेजेंट हैं, लेकिन उसमें लिटिल बिट अमाउंट के अंदर वाटर मॉलिक्यूल टूट रहा है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ में मान लीजिए कि इसके भी सौ मॉलिक्यूल हैं, इसके भी 100 मॉलिक्यूल हैं और 100 मॉलिक्यूल में आप मान लीजिए कि 20 या 10 वाटर मॉलिक्यूल्स में क्या होते हैं, वो ब्रेक डाउन हो जाते हैं किसके अंदर, H plus में और OH माइनस आयन में। तो 10 वाटर मॉलिक्यूल जब इसमें ब्रेक होंगे तो यहाँ पे ये H plus, ये वाटर की तरफ से कंट्रीब्यूशन कितना होगा H plus का, यहाँ पे 10, और यहाँ पे OH माइनस आयन का भी कंट्रीब्यूशन कितना होगा, 10। क्लियर हो रही बात ये? ये बात समझ में आ रही है सभी को? अब यहाँ से 100 ये आ गया H plus आयन और यहाँ से 10 ये वाले आ गए, तो हमारे पास में टोटल यहाँ से कितने आ गए, 110, ठीक है ना, ये H plus आयन आ चुके हैं। अब यहाँ पे OH माइनस नहीं है, लेकिन यहाँ पे OH माइनस आयन कितने, तो यहाँ पे हमारे पास में ओनली 10, यहाँ पे 110 और यहाँ पे ओनली 10। अब Cl की बात तो हम कर ही नहीं रहे क्योंकि हम एसिड और बेस की बात किसके बेस पे कर रहे हैं, या तो H plus आयन की या हाइड्रोक्सी आयन की। अब यहाँ पे अपने बात करें तो क्लोरीन आयन ये भी यहाँ पे क्या है, 100 ही होंगे। क्लियर हो रही है बात? तो स्टूडेंट यहाँ पे ये बात है वो क्लियर हो चुकी है कि यहाँ पे H plus आयन किसके हैं, कितने हैं, 110, और यहाँ पे कितने हैं, 100 क्लोराइड आयन है और यहाँ पे कितने हैं, हाइड्रोक्सी आयन है। अब आप ये बताइए कि परसेंटेज, परसेंटेज ज़्यादा किसका है। अब आप इसको छोड़ दें क्योंकि हम इसके बारे में तो बात नहीं कर रहे, ठीक है ना, इसको एक बार छोड़ दीजिए, हम सिर्फ बात करें यहाँ पे H plus आयन की और OH माइनस आयन की। यहाँ पे HCl, you know that HCl is a strong acid, acid है ये। यहाँ पे एसिड के अंदर क्या H plus आयन है और हाइड्रोक्सी आयन भी है, तो ज़्यादा परसेंटेज किसका होगा इसके कंपैरेटिवली अगर मैं बात करूँ और इसके कंपैरेटिवली अगर अपने आपस में कंपैरिजन करें H plus और OH माइनस आयन का, तो परसेंटेज ज़्यादा किसका होगा, H plus का। H plus high concentration, concentration H plus की क्या है, ज़्यादा है, और OH माइनस आयन की क्या है, वेरी लो कंसंट्रेशन। बात समझ में आ रही है, यस और नो? तो कंसंट्रेशन जिसकी ज़्यादा होते हैं उसी के बेस के ऊपर अपने ये डिसाइड करते हैं कि वो जो कंपाउंड है वो एसिडिक है या बेसिक है। तो क्लियर हो रही है स्टूडेंट, यहाँ पे H plus आयन की कंसंट्रेशन हाइड्रोक्सी आयन की कंसंट्रेशन कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा है, so that HCl is known as acid, ये एसिड ही होगा, ठीक है ना, बात क्लियर हो रहा है ना आपको, ये, ये एसिड होगा, ठीक है। अगर अब आपसे कभी कोई पूछे कि क्या acid O H minus ion release करता है, तो अब आपका आंसर होना चाहिए यस, कि हाँ वो करते हैं। तो काफ़ी स्टूडेंट को आप ये चेक कर लीजिएगा कि आपके किसी दूसरे स्कूल का कोई स्टूडेंट है या कोई भी है, आप उससे ये बात पूछिएगा कि अच्छा O H minus ion release करता है, चल तू ये बता कि कैसे रिलीज़ करता है, तब वो आपको ये बताएगा कि इसमें एच उसके अंदर ऑलरेडी उसमें प्रेजेंट होते हैं या वैसे आ जाते हैं या कैसे भी आते हैं। आप उसका लॉजिकली पूछना कि अगर एच सी एल है, एच सी एल को वाटर में डिसोल्व कर रहे हैं तो एच सी एल ब्रेक डाउन होता है एच प्लस के अंदर और ये सी एल माइनस के आयन के अंदर, तो ओ एच तो इस पर कोई गिवर ही नहीं है, ओ एच माइनस आयन कहाँ से आएगा? तो O H minus ion student ऐसे आता है कि वाटर के कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं वो भी डिसएसोसिएट होते हैं, वो O H minus ion as well as H plus ion release करते हैं। अब तो देखिए ये तो थी बात फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया था, does acid contain O H minus ion, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें does base contain H plus ion, क्या बेस जो है वो इसके अंदर H plus ion होते हैं, ठीक है, अगर होते हैं तो उसको अपने फिर बेस क्यों बोलते हैं, यहाँ पे इसको एसिड क्यों बोलते हैं आपको बता दिया। Why, because the concentration of H plus ion is very high than O H minus ion. अब यहाँ पे अपने एग्जांपल लेते हैं बेस का, किसी बेस का एग्जांपल ले लीजिए। यहाँ पे एन यू एच का अपने एग्जांपल ले लिया। You know that this is the strong base. What is the name of this compound? Sodium hydroxide. When we dissolve sodium hydroxide it release Na plus and OH minus ion. तो ये तो एक कॉमन एक रिएक्शन हुई जो आप इसके बारे में पहले भी आप जान चुके हैं, पहले भी आपको मैंने बता दी। लेकिन इस केस के अंदर क्या स्पेशल है, इस केस में आपको मैं क्या बताना चाहता हूँ, मेरा मोटिव क्या है। अब NaOH के बारे में अपने बात करें तो NaOH को ब्रेक कीजिए। NaOH जब यहाँ से ब्रेक होगा तो ये रिलीज़ करेगा Na plus and O H minus ion. अब यहाँ पे वही एग्जांपल ले लीजिए, हम लेट कर लेते हैं कि हमने NaOH कितने लिए हुए हैं, 100 मॉलिक्यूल्स ऑफ NaOH हमने यहाँ पे लिए हैं, ओके। और 100 मॉलिक्यूल्स हमारे पास में क्या है, वाटर के हैं। क्लियर हो रही बात है। 100 ही हमारे पास में क्या वाटर मॉलिक्यूल्स हैं और 100 ही हमारे पास में क्या है, NaOH के मॉलिक्यूल्स हैं। अब यहाँ पे NaOH break हो रहा है, सेम वैसे ही ये वाटर भी ब्रेक होगा, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया ऊपर किस तरह से ब्रेक हो रहा है, तो वाटर भी यहाँ से ब्रेक होगा, ये भी H plus ion release करेगा और OH माइनस आयन रिलीज करेगा, दोनों रिलीज कर रहा है। Why? Because water is a amphoteric solution. What is the meaning of amphoteric? It can release H plus ion as well as OH minus ion, and you can say it show acidic character as well as basic character. ये दोनों ही करेक्टर को शो कर रहा है, ठीक है ना। इसका इसको अपने एम्फोटेरिक सोल्यूशन भी बोलते हैं। अगर अपने NaOH की बात करें तो देखिए NaOH के अंदर इसने OH माइनस आयन को रिलीज़ किया। अब OH माइनस आयन का जो कंट्रीब्यूशन है यहाँ से कितना है, 100 का, क्योंकि 100 ये पूरे के पूरे ब्रेक हो रहे हैं, ठीक है ना। तो OH माइनस आयन भी 100 है, Na plus भी 100 है। यहाँ पे इसमें फॉर एग्जांपल वही मान लीजिए कि ये यहाँ पे सिर्फ 10 ही इसमें ब्रेक डाउन हो रहे हैं, तो हाइड्रोक्सी आयन का कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ से कितना होगा, 10 का, और यहाँ से ये भी 10 आएंगे, सेम ही आएगा ना, 10 यहाँ से H plus आ रहे हैं तो 10 यहाँ पे OH माइनस आ रहे हैं। क्लियर हो रही बात ही। तो अब अपने इसके बारे में अपने बात करें इसके कंट्रीब्यूशन के अंदर, तो यहाँ से OH माइनस आयन, OH माइनस आयन कितने हुए total, OH minus ion यहाँ से 100 है और यहाँ से 10 है, तो टोटल के यहाँ पे कितना हो चुका है, 110। कितना हो चुका है ये, 110 हो चुका है। और हाई और H plus ion के बारे में अपने बात करें, ये यहाँ पे कितना है, ये ओनली H plus कितना है, 10। Okay, only 10 ions present in this reaction. On सिर्फ हमारे पास में 10 ही hydroxy sorry hydronium ion and you can see H plus ion हमारे पास में प्रेजेंट है। अब इस केस के अंदर बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, ये हमारे पास में 100 है, इसके बारे में हमने कोई बात नहीं करनी, हम किसके बारे में बात करें, सिर्फ OH माइनस आयन और H plus ion के बारे में। ओके, अब सेम जो हमने पीछे जो बात किया था, पीछे हमने क्या बात किया था, पीछे हमने देखा था इस रिएक्शन के अंदर कि जो एसिड जो है, एसिड H plus ion release करता है, ये तो कॉमन सी बात है, सभी को पता है, ठीक है ना। एसिड H plus ion बात रिलीज करता है, सभी को पता है। पहले हमने क्वेश्चन देखा क्या acid O H minus ion release भी करता है, अगर करता है तो उसको अपने फिर एसिड क्यों बोलते हैं, बेस क्यों नहीं बोलते हैं। आपका आंसर अब ये होगा कि इसलिए नहीं बोलते इसको बेस क्यों, वाई because इसमें H plus ion की कंसनट्रेशन क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है comparatively O H minus ion के, सो that इसको हम क्या बोलते हैं, एसिड बोलते हैं। अब बेस के बारे में अपने बात करें तो बेस वैसे क्या रिलीज करता है commonly O H minus ion, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि क्या H plus ion release करता है, आपका आंसर होगा यस, बिल्कुल करता है। कैसे करता है, now you can able to give your answer कि वो कैसे करता है, या आप इसमें बता सकते हैं। अगर आपको पूछे कि करता है तो आप बताइए कि उसको फिर बेस क्यों बोलते हैं। वही आंसर कि वो इसलिए बोलते हैं कि why because इसमें हाइड्रोक्सी आयन की जो कंसनट्रेशन जो होती है वो H plus ion के कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा होती है और H plus ion की कंसनट्रेशन बहुत कम होती है, सो that हम इसको क्या बोलते हैं, बेस। क्या बोलते हैं, बेस। तो आपके दो क्वेश्चन आपको बड़े ही अच्छे से क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन क्या है ये समझिए कि आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है कि क्या एसिड के अंदर, अ, ओ एच माइनस आयन होते हैं या बेस के अंदर ये चीज़ होती है, तो आप उसको बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए आपको ये तो चीज़ क्लियर हो चुकी है, चाहे वो एसिड हो चाहे वो बेस हो। एसिड के बारे में अपने बात करें तो एसिड के अंदर तो आप पहले से भी जानते थे कि एसिड तो H plus ion release करता ही करता है, लेकिन अब आपको ये भी पता लग चुका है कि जो बेस है वो भी H plus ion release करता है। ओके, अब दोनों ही H plus ion release करते हैं, लेकिन आपको ये तो पता है ना कि H plus ion की कंसनट्रेशन ज़्यादा किस में होती है, इसमें वेरी हाई कंसनट्रेशन और इसमें क्या हो चुका है, वेरी लो कंसंट्रेशन। ओके, काफ़ी कम कंसंट्रेशन के अंदर इसको रिलीज करता है। ओके, अब आपको ये क्लियर हो गया। अब इसके ऊपर अपने जो नेक्स्ट जो हमारा जो टॉपिक है वो हमारा टॉपिक आएगा पीएच स्केल। क्या आएगा, पीएच स्केल। <clears throat> तो पीएच स्केल के बारे में ये वीडियो काफ़ी लंबी होने जा रही है, तो इस वीडियो में आपको मैं टॉपिक नहीं करवा पाऊँगा क्योंकि इस टॉपिक को मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल में आपको क्लियर किया है ताकि आपके माइंड में वन परसेंट, वन परसेंट क्या वन परसेंट से कम भी आपको डाउट ना रहे। ओके, आपको टॉपिक बहुत ही अच्छे से क्लियर आए और क्लियर हो जाए और आप इसका आंसर देने में कैपेबल हों। ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं अपने जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ में, न्यू टॉपिक के साथ में। ओके, तब तक वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको वीडियो अपलोड करते ही आपको उसी वक्त आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक ज़रूर करते रहें क्योंकि हर वीडियो के बाद में मैं आपको ये चीज़ ज़रूर बोल, बोलता हूँ क्योंकि आप भूल जाते हैं, स्टूडेंट है ना, कि भूल जाते हैं कि अपना काम तो हो गया, आपने बस वीडियो देख ली, लेकिन हमारा वाला काम पेंडिंग रह जाता है। तो लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि ये आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है और वीडियो को और बेहतरीन बनाने के लिए हमें एनकरेज करता है। ठीक है स्टूडेंट, तब मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ में। तब तक जय हिंद, जय भारत।